दोस्तों, अगर आपके पास कोई भी ख़राब ट्यूबलाइट है और उसका सर्किट ख़राब है तो उसे आप आसानी से यूज में लेके आ सकते हैं, वो भी एक आसान ट्रिक से। इस वीडियो को कंप्लीट देख लेना, इससे आपको बहुत सारी जानकारी मिलने वाली है। ये हमारे पास 18 वाट की एलईडी ट्यूबलाइट है और इसका सर्किट ख़राब हो चुका है। आज मैं आपको बताऊंगा कि इसका सर्किट ख़राब होने पर आपको किस तरीके से इसे यूज करना है। वैसे मैंने इससे रिलेटेड एक वीडियो पहले बनाई थी जिसमें सर्किट को रिपेयर करने का वीडियो मैंने बनाया था। काफ़ी लोगों का रिक्वेस्ट है कि काफ़ी बार सर्किट में आईसी ख़राब हो जाती है और भी कई ऐसे फॉल्ट्स आते हैं जिनका मालूम नहीं चल पाता है, तो ऐसी कंडीशन में आपने नया सर्किट डालना होता है। अब नया सर्किट पॉसिबल नहीं होता कि आप उसे ख़रीद के लेके आ सकें, लेकिन आपके पास कुछ ऐसी चीज़ें होंगी जिससे आप इसे आसानी से चला सकते हैं। नंबर वन, अगर आपके पास कोई भी ख़राब led bulb है और led bulb के अंदर का सर्किट बिल्कुल ठीक है तो आप उस सर्किट से इसे चला सकते हैं। जी हाँ, उससे भी इसे चला सकते हैं। एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, सबसे पहले मैं एलईडी एक बल्ब को दिखाता हूँ। ये led bulb है और led bulb में सबसे ज़्यादा खराबी किस में आती है, इसके इस सेक्शन पे, एमसीपीसीबी सेक्शन के किसी एक बल्ब में खराबी आने की वजह से ये खराब हो जाता है सबसे ज़्यादा, यानी कि निन्यानवे प्रतिशत केस में आपके led bulb का कोई एक यहाँ पर बल्ब खराब हो जाता है, लेकिन उस led bulb का सर्किट बिल्कुल ठीक रहता है। आपको बता दिया, सबसे ज़्यादा केस में आपको सर्किट बिल्कुल ठीक हुआ मिलेगा, बाकी आपको एमसीपीसीबी खराब हुई मिलेगी। अब यहाँ पर इस led bulb के सर्किट का इस्तेमाल करके हम इस ट्यूबलाइट को जलाएंगे। इसके लिए भी एक शर्त है, अगर आप पाँच वाट के led bulb का सर्किट इसमें इस्तेमाल करते हैं तो बहुत कम रोशनी होगी, लगभग सात या नौ वाट के सर्किट का आप यूज करेंगे थोड़ा सा ज़्यादा रोशनी होगी। अगर और अच्छी रोशनी चाहते हैं तो led bulb में बारह वाट या फिर पंद्रह वाट के सर्किट का आप इस्तेमाल कर लीजिए, लेकिन अगर आप नौ वाट के भी करते हैं तो भी आपको led tubelight बिल्कुल चलती हुई मिलेगी, बस रोशनी थोड़ा सा इतना सा कम मिलेगी, बाकी कोई इसमें डिफरेंस या फिर कोई भी इसमें कमी आपको देखने के लिए नहीं मिलेगी। अब यहाँ पर इस ट्यूबलाइट के M C P C B section को हम बाहर निकालेंगे। यहाँ पर एक लॉक रहता है, लॉक को दबा के आप इसे ईजिली खोल सकते हैं। अगर आप इसके सर्किट को रिपेयर करने का वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका मैंने ऑलरेडी बनाया है, उसको भी मैं एंड स्क्रीन पे या फिर आप कार्ड पे डाल दूंगा, वहाँ पर जाके देख सकते हैं। देखिए इसका एम सी पी सी बी इस तरीके से बाहर निकालूंगा। देखिए ट्यूबलाइट किसी भी कंपनी का हो सकता है, मैं किसी कंपनी का यहाँ पर नाम नहीं लूँगा, कंपनी बहुत सारी आती हैं, तो किसी भी कंपनी का आप ट्यूबलाइट उठा लीजिए जिसका खराबी आपको मिल रही है। तो सभी में लगभग एम सी पी सी बी इस तरीके से बाहर निकल के आ जाती है। देखिए लगभग आपको डेढ़ मीटर की एम सी पी सी बी इसके अंदर मिल जाएगी। चलिए इसको मैंने पूरी तरीके से बाहर निकाल लिया है। अब यहाँ पर इस जगह पर हमने कनेक्शन करने हैं। ये देखिए यहाँ पर प्लस माइनस लिखा हुआ है, यहाँ पर हमने प्लस माइनस के कनेक्शन करने हैं। एक चीज़ आपको बता देना चाहूँगा, यहाँ पर जो हमारे पास ये सर्किट है इसमें इस तरीके से पिन लगी हुई है, किसी किसी में आपको दो वायर मिलेंगी तो उस तरीके से आप कर लिए। फिलहाल मैं यहाँ पर आपको एक एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर प्लस माइनस के साथ इसको जोड़ के दिखाता हूँ और इसको चला के आपको दिखा देता हूँ।
और यहाँ पर एक चीज़ आपको बता दूँ, स्ट्रिप काफ़ी लंबी होती है, इसलिए आप इसको कहीं पे भी बैंड मत कीजिए, वरना यहाँ पर कोई भी एलईडी ख़राब हो सकती है, टूट सकती है। तो इसी बात का आपने ध्यान रखना है। तो चलिए यहाँ पर मैं प्लस माइनस के साथ प्लस माइनस को सोल्डरिंग कर लेता हूँ। अगर आपके इस सर्किट में वायर है तो वायर को प्लस माइनस के साथ जोड़ के इसको चला लीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने इसको सोल्डरिंग कर लिया है। अब यहाँ पर मैं 220 वोल्ट इनपुट करा के आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर मैंने इसके सर्किट को जोड़ लिया है, वायर वगैरह सब जोड़ ली है। अब चलिए इसको हम टेस्ट कर लेते हैं। स्विच बोर्ड के साथ कनेक्ट करके इसको ऑन करते हैं। तो यार ये जल तो रही है बट आधा जल रही है। इसका मतलब इसमें, इस सीरीज़ में कुछ प्रॉब्लम है। इसमें दो तीन सीरीज़ होती है, आपको बता दूं ट्यूबलाइट की स्ट्रिप में दो तीन सीरीज़ बना के रखी हुई रहती हैं, क्योंकि सिंगल सीरीज़ में अगर चलाते हैं तो इसकी ब्राइटनेस ऑलरेडी कम हो जाती है, इसलिए इसको दो तीन सीरीज़ में बांटा हुआ रहता है। ये वाली सीरीज़ नहीं चल रही, बाकी आगे की चल रही है, आपको दिखाना चाहूँगा। बहुत ही संभल के करना है, खुला सर्किट है, कहीं पे करंट वगैरह ना लगे, इसलिए ये चीज़ आपको थोड़ा सा ध्यान से दिखाऊंगा। एक मिनट, थोड़ा सा ध्यान से देखिए, यहाँ का चल रहा है। और चलिए मोबाइल को थोड़ा सा उठा के मैं आपको पूरा दिखाना चाहूँगा। ये देखिए पूरी स्ट्रिप जल रही है लास्ट तक, आपको दिख रही होगी ना, पूरी स्ट्रिप लास्ट तक जल रही है। ये देखिए ये पूरी स्ट्रिप जली, ये ट्यूबलाइट मेरे सेटअप की है, ठीक है, इसको छोड़ देते हैं। बाकी पूरी स्ट्रिप हमारी लास्ट तक जल रही है। बस प्रॉब्लम है तो बस इतनी सी सर्किट में, यानी कि इस इतनी सी सीरीज में उस प्रॉब्लम को हम फाइंड करेंगे। हो सकता है कोई एक, एक एलईडी ख़राब हो रही हो या फिर जो भी है आपके सामने, इसको मैं रिपेयर करके इसको पूरा चला के आपको दिखाऊंगा, ठीक है। एक led bulb के सर्किट से यह हमारी ट्यूबलाइट जल रही है। चलिए अब इसे ऑफ करके इसके प्रॉब्लम को हम फाइंड करते हैं। उसके बाद हम देखेंगे ये यहाँ पर मैं ध्यान से देखूंगा पहले, यहाँ तक की सीरीज है। देखिए ये देखिए इसकी तीन चार सीरीज होती है, वैसे तीन नहीं बल्कि चार सीरीज है इसकी। आ, एक यहाँ तक है, पॉइंट दिए कि ना यहाँ तक, और दूसरी सीरीज है आपकी यहाँ तक, तीसरी है आपका यहाँ तक, और चौथी सीरीज लास्ट तक है। अगर कोई एक सीरीज आप अलग करना चाहें तो बिल्कुल कर सकते हैं। यहाँ से कट करके इसको अलग करके यहाँ पर आप पॉइंट्स में प्लस माइनस दे सकते हैं, ठीक है, सिर्फ एक सीरीज को चलाने के लिए। तो इसमें चार सीरीज है, तीन नहीं बल्कि चार सीरीज है। कभी कभी आपने देखा ना आधी आधी ट्यूबलाइट जली, बिल्कुल यही सीरीज, कोई एक सीरीज खराब होने की वजह से ऐसा होता है, पूरी ट्यूबलाइट कभी बंद नहीं होती है। चलिए अब बात करते हैं इसको रिपेयर करने की। आखिर प्रॉब्लम है तो किस जगह पे है, देखते हैं ध्यान से। इस सीरीज से इन सभी बल्ब को हमें ध्यान से देखना है। दोस्तों काफ़ी मशक्क़त करने के बाद एक छोटा सा फॉल्ट मुझे मिला है। यहाँ पर देख सकते हैं आप, एक बल्ब टूटा हुआ है। देखिए ये बल्ब टूटा हुआ है मुंह पे, ये देखिए। अब यहाँ पर हमें उस बल्ब को निकाल के शॉर्ट कर लेना है, ठीक है। निकाल के उस सीरीज को हमने शॉर्ट कर लेना है। इसको हम निकाल के यहाँ पर इसे हम शॉर्ट कर लेंगे और इस सीरीज को हम पूरा करेंगे। तो वैसे नहीं तोड़ेंगे बल्कि प्रिंट टूटने की संभावना भी हो सकती है, इसलिए यहाँ पर इस बल्ब को हम पिघला के निकाल लेते हैं इस तरीके से।
इस तरीके से हम निकाल लेते हैं। और या तो आप इसकी जगह पे एक छोटी सी S M D L E D डाल सकते हैं, या फिर आप सिक्स या फिर नाइन वोल्ट की कोई भी ये वाली S M D L E D डाल सकते हैं। वो कैसे डालनी है उसकी वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, उसे आप ज़रूर देख लीजिएगा। ट्यूबलाइट में तो ये चलता है, एक दो बल्ब शॉर्ट करने का सीन तो चलता ही है, लेकिन led bulb में ये सिस्टम नहीं चलता है। अगर आप कहीं पे भी led bulb में शॉर्ट करने की कोशिश करेंगे तो दूसरी एलईडी खराब हो जाती है, लेकिन ट्यूबलाइट में इतना बहुत चलता ही है। चलिए हमने इसके प्रॉब्लम को फाइंड कर लिया है। अब यहाँ पर हम इसको ऑन करके देख लेंगे। चलिए इसको मैं स्विच बोर्ड से लगा लेता हूँ और इसे ऑन करता हूँ। फाइनली एक मिनट, फाइनली ये जल चुकी है। आपको पूरी स्ट्रिप में एक बार दिखाना चाहूँगा, ठीक है, ध्यान से करना है, एक मिनट देखते रहिएगा पूरी स्ट्रिप आपके सामने, कहीं भी वीडियो स्किप नहीं हो रही है भाई। एक कैमरा में पूरी स्ट्रिप कैसे आएगी, इसलिए आपको धीरे धीरे सरका के मैं दिखा रहा हूँ। एक मिनट, यहाँ पे हिल गया थोड़ा सा, ठीक है। पूरी स्ट्रिप आपके सामने होगी, वो लास्ट का पॉइंट है इसका, वो लास्ट का छोर है, ठीक है। तो आपके सामने मैंने पूरा स्ट्रिप को चला के दिखा दिया led bulb के सर्किट से, ठीक है। तो ऐसा करके आप चला सकते हैं। मैक्सिमम नौ वोल्ट से भी चल जाएगा, पाँच वोल्ट से भी ये चल जाता है, क्योंकि आपको बता दिया इसके कितने पार्ट होते हैं, वन टू थ्री फोर पार्ट होते हैं, इतना आप ध्यान रखिएगा। हाँ, अगर पूरी स्ट्रिप का एक ही पार्ट होता तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है इसको चलाना, इसलिए ये सब गणित आपको मैंने बता दिया है। बाकी इससे भी रिलेटेड बहुत सारी वीडियो मैंने बनाई हुई, देख लीजिएगा। ये वीडियो पसंद आई फिर कुछ सीखने के लिए लाइक करके शेयर जरूर करना, चाहे तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।